रोशनी कपरे सुखाने के लिए छट पर गई थी और कपरे सुखाने के बाद जैसे वो अपने कमरे में आती है तो कमरे का नजारा देखकर उसके कंट से चीख निकल जाती है क्योंकि वो क्या देखती है कि उसके कमरे में उसके पती फासी लगा करके अत्मात्या कर लिया है अब उसे समझने आ रहा था कि इतने कम वक्त में वो कैसे फासी लगा लिये आखिर बात क्या है माजरा क्या है वो हैरान और परिशान होकर के जोर जोर से चीख और चिला रही थी तो क्या है इस कहानी के पीछे की पूरी घटना आईए इस वीडियो में सुनते हैं तो नमस्कार प्रणाम मैं हूँ बिनोज्जा और स्वागत करता हूँ आप सभी दोस्तों का आज के क्रैमे स्टोरी के इस नए एपिसोड में दोस्तों वीडियो शुरू करने से वेगले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि आपका ऐसा करने से ये वीडियो कई लोगों तक पहुचेगा और लोगों में जाग रुकता फैलेगी ताकि किसी के भी साथ कोई अन्होनी नहो सके तो आईए ज़्यादा समय नहीं कवाते हुए कहानी की शुरवात करते हैं दोस्तों आज की जो सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ ये सच्ची घटना है बिहार के पूर्निया जिले की यहां का रहने वाला रामपरसाद खेती किसानी करके अपना परिवार का भरन पोशन कर रहे थे चुकि उनके विवाह को तो काफी लंबे वक्त हो गया था लेकिन उन्हें कोई संतान नहीं हो रही थी इसलिए उसको जो भी कोई व्यक्ति कहता था कि यहां जाने से तुम्हें संतान हो सकता है किसी डॉक्टर के पास जाने से या किसी ओजहागुनी के पास जाने से जोब होई कोई उसे जहाँ जाने के लिए कहता था अब दोनों पति-पत्नी अपने संतान के लिए इतना परिशान थे कि वो वहाँ चले जाते थे अब ये मेहनत उसकी एक दिन रंग लाती है उसके घर में एक बेटे का जन्म होता है दोनों पति-पत्नी काफी खुस हो जाते है लेकिन इनका जो ये खुसी है जादा दिन तक टिक नहीं पाती है क्योंकि दोस्तों इनका जो बेटा है वो विकलांग होता है वो अपने बेटे का नाम अमन रखते हैं अब बेटा बिकलंग होते हुए भी माबाप के लिए चाहे बच्चा उलाद कैसा भी हो वो जिगर का टुकड़ा होता है वो बरे ही प्यार से अपने बेटे का पालन पोसन करते हैं और जब बेटा बरा हो जाता है जबाने के धलीज पर कदम रखता है और वो शादी के लाइक हो जाता है तो अमन की पिता जी को अमन की शादी का चिंता सताने लगते हैं रामपरशाद कुछ दिन का समय बीत रहा होता है अब एक दिन अचानक ही अपने आप एक लड़की का रिस्ता अमन के लिए आ जाता है अमन के पिता जी काफी खुश होते हैं क्योंकि वो जो लड़की थी उनके पास कही गाउं की थी जब वो लोग लड़की को देखने गए तो लड़की इतनी खुबसूरत थी उसका नाम रोसनी था दोस्तो अब रोसनी इतनी खुबसूरत थी कि जब शादी हो जाता है अमन का और वो अपने पत्नी को ले करके घर आता है तो वो काफी खुश हो जाता है अब अपने पत्नी का सभी नाजो नकरे उठाता है उसके पत्नी जो भी कहती है, वो हर चीज़ ला करके देता है वो बेपणा महबबत करने लग जाता है जैसे देर दो साल का वक्त बीटता है, तो दोस्तो अमन को भी एक बेटा हो जाता है फिर तो इनके घर में खुसियों का कोई ठिकाना ने रहता है अमन के साथ साथ उसके माता पिता भी कापी खुश हो जाते हैं लेकिन जैसे उसका बेटा चार-पांस साल का होता है तो एक दिन रोशनी अमन से कहती है कि इस तरह अगर खेती किसानी का काम करोगे तो अपने बेटे का भविस से हम कैसे बनाएंगे क्यों न तुम्हें काम करो कि तुम घर से कहीं बाहर जा करके दिल्ली बंबे कहीं भी जा करके कोई काम करो जिससे तुम्हारा अच्छी कमाई हो और हमारे बेटे का भविस से बन सके अमन को भी अपने बतनी की बात ज़ज आती है उसका एक दोस्त होता है जो दिलने में काम कर रहा होता है रजोरी गार्डेन में अब अपने दोस्त के पास फोन करता है और कहता है कि यार मैं काम करना चाहता हूँ घर में अब बच्चे भी हो गए है तो अब आगे की इसकी परहाई लिखाई भी होगी तो खर्चा बरेगा खेती किसान में इतना पैसा है नहीं तो मुझे भी कोई काम लगवा दो अब इसका जो दोस्त होता है जिसका नम राहूल होता है इसके परोस्काई होता है वो कहता है कि ठीक है तूँ आ जा अब अमन घर से दिल्ली आता है और दिल्ली में आकर के सीधे राहूल के पास जाता है राहूल भी उसे एक फैक्ट्री में काम लगवा देता है जैसे एक-दो महिने वो काम करता है, तो अमन फिर से अपने गौं जाता है, और अपनी पत्री को साथ लेकर के दिल्ली आ जाता है, वो सोचता है कि यहां परहाई लिखाए, उसके बेटे जिसका नाम सिवम होता है, उसकी सही से नहीं हो पाएगी, इसलिए वो दिल्ली आ जाते हैं अब एक अच्छे स्कूल में अपने बेटे को दाखला करा देते हैं और वो अपना काम करने लग जाता है अमन समय इसी तरह दीरे दीरे बीटता जाता है अब इसके जो परोस में रहने वाला लड़का था इसके गाउं का राहुल उसका आना जाना अमन के क्वाटर में रूम में लगा रहता था और चुकि राहुल अमन के परोसी था और उससे छोटा था इसलिए राहुल अमन की बीवी को यानि रोशनी को भावी भावी कहता था और इस भावी और देवर के रिष्टे के नाते वो कभी कभी अपनी भावी इसे मजाग भी कर लिया करता था और उसकी भावी भी उसके साथ हसी मजाग कर लिया करती थी अब इसी तरह हसी मजाग करते करते राहूल और रोशनी के बीच में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है अब प्रेम प्रसंग बहुत गहरा हो जाता है दोस्तों अब इसी तरह एक रोशनी के घर में ही शारेड एक संबंद बन जाता है और जब एक बारे सिल्सला शुरू हो जाता है तो यह रुकने का नाम नहीं लेता है यह वासना है ही ऐसी चीज़ दोस्ति अब जब भी कभी मौका मिलता अमन ड्यूटी पर चला जाता तो राहल रोशनी इधर कमरे में आ ऐसपास अपने क्वार पर अपने रूम में आता है और जैसे ही अपने रूम का ओ नजारा देखता है तो उसके पैरों तले जमीन खिषक सक तरह से मारता पीड़ता है अपनी पत्नी को अब जब राहुल के सामने ही उसकी पत्नी देखती है कि अमर उसको बहुत ज़्यादा मारता पीड़ता है तो बहुत ज़्यादा गुस्से हो जाती है और फिर राहुल को इशारा करती है तो राहुल फोरण बीच में आ करके बीच के बीच में ये रोड़ा बनता ही रहेगा क्यों न हमेशा हमेशा के लिए इसको खत्म कर दिया जाए इतने में राहुल उसका हाथ पकर लेता है रोशनी उसके छाती पर बैठ जाती है और जोर से उसका गर्दन दवाने लग जाती है और तब तक गर्दन दवाती रहती है रोशनी की सारी का फंदा बना करके अमन के गले में डाल देता है और उसे पंखे से बांध देता है और राहूल कहता है कि अब मैं जा रहा हूँ जैसे मैं यहां जाओंगा तो तुम जोर-जोर से चिलाना और लोगों को बताना कि तुम्हारा पती आत्म हत्या कर लिया है ठीक वैसे ही रोशनी करती है कुछ कपरे लेकर के छत पर जाती है और फिर जैसे नीचे आती है तो इतने जोर से चीखने और चिनालने लगती है अपने कमरे में आस परोश के लोग भी इसकी चीख और पुकार सुनके जब सब लोग जमा हो जाते हैं तो जो भी इसके घर का नज की डेड़ बोडी का मुएना करती है तो साब पता चलता है कि उसके गर्दन पर कुछ निशान है उसके बाद सबसे पहले पुलिस अमन की डेड़ बोडी को अपने कस्टडी मिले करके पोस्ट माडम के लिए भेज देती है और इस मामले की छान बिन करना शुरू करती है अब फोरण टीम सक्ते में आती है सबसे पहले अमन की बीवी से पूस्ताज की जाती है तो पहले तो वो इधर उधर की बात करती है लेकिन जब पुलिस सक्ती दिखाती है तो वो तूट जाती है और उसके बाद अमन के मौत के पिछे की जो कहानी वो पुलिस को बताती है पुलि तो किसी को भी अपने कानों पर यकीन नहीं होता है तो दोस्तों मेरा एक कहानी सुनाने का मतलब किसी के भी दिल को ठेस पोचाना नहीं है किसी को परिशान करना नहीं है बलकि समाज में जागरूकता फेलानी है लोगों को जागरूक करना है ता कि वो जहां भी रहे सुरक्षित रहे अपना और अपनों का ख्याल रखें तो आप लोगों का इस कहानी के बारे में क्या राइ है आप लोग अपना भीचार टो सक्षन में जरूर दीजिएगा मैं आप लोगों के कमेंट्स का बेसबरी से इंतजार करूँगा तो ये थियास की कहानी मिलते हैं कल किसी दूसरी कहानी के साथ तब तक के लिए जाहिंद जा भारत दोस्तों